दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाल हो कि आप कैसे आपके रियल मी नार्जो 70 टर्बो स्मार्टफोन के अंदर LED नोडिफिकेशन इनेबल कर सकते हो यह काफी नाइंस कर देता है आपके स्मार्टफोन के लुक को और यह काफी जबरदस लगता है देखने में तो दोस्तों इसके अंदर काफी सारे कलर्स वे वेरियंट आपको देखने के लिए मिल जाते है जैसे रैंबो स्टाइल स्पेक्ट्रम वन कलर टू कलर त्री कलर जो भी कलर आपको यहाँ पर इनेबल करना होगा ओ यहाँ पर आप सिंपली इनेबल कर सकते हो तो दोस्तो इसी प्राकार का मोबाइल से डिलेटेड वीडियो कंटेंट डेली अप्लोड होता रहते हैं मारे चैनल पर तो लाइक शेयर सस्क्राइब कर लिजा मारी चैनल को स्टाट कर लेते हैं यह बहतरिन सी वीडियो तो दोस्तों अगर आपको भी आपके स्मार्टफोन के अंदर इनेबल करना है तो आप कैसे कर सकते हो आज की इस वीडियो में आपको देखने के लिए मिल जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर आपको इनेबल करने के लिए एक एप इंस्टॉल करना पड़ेगा जो कि एक काफी चोटे एमबी का एप है और यहाँ पर आपको यह कैसे इंस् जो भी यहाँ पर cancel हो और यहाँ पर allow करके यहाँ पर आपको simply back के उपर click करके यहाँ पर ऐसे कुछ private policy आपको देखने के लिए मिल जाती है अगर आपको private policy आगर read करने होगी तो आप simply read भी कर सकती हो यहाँ पर read होने के बाद आपको simply agree के उपर click करना है और जो हमारा app का interface है वो यहाँ पर खुल चुका है और यहाँ पर काफी सरी setting आपको देखने के लिए मिल जाती है इसके बाद आपको simply main settings के अंदर चले जाना है दोस्तों और required permission के उपर click करना है इसके बाद independent light controller यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा इसके उपर आपको simply click कर देना है और यहाँ से आपको download app के उपर click कर देना है इसके बाद यहाँ पर AOE जो तीनों दीख रहे है इसको आपको simply तीनों के उपर जाकर यहाँ पर allow करना पड़ेगा और यहाँ पर अगर आपके smartphone के अंदर ऐसा कुछ आता है तो इसके बाद आपको simply यहाँ पर click करके इसे ok कर देना है ok के उपर जैसे क्लिक करते हो जो यहाँ पर allow हो चुका है हमारा जो इस सेटिंग है उसके बाद आपको simply यह दोनों भी आप उसी प्रकार से allow कर देने तो दोस्तों यह allow कर लेता हूं मैं और उसके बाद दिखा तो आपको आगी की सेटिंग क्या करने है सो दोस्तों यहाँ पर तीनों जो सेटिंग से वह allow हो चुकी इसके बाद आपको simply बैक चले जाना है बैक होने के बाद यहाँ पर आपको independent light controller के नीचे यहाँ पर notification access वाली सेटिंग नजर आ रही होगी उसके उपर आपको simply click करना है और enable के उपर click करके इसे notification access दे देना है इसके allow कर देना है और यहाँ पर allow करके यहाँ टिक करके यहाँ पर OK कर देना है OK जैसे ही करते हो दोस्तों यहाँ पर allow हो चुकिए हमारी सेटिंग और यहाँ पर tick mark भी आ चुकिए tick mark आने के बाद यहाँ पर कुछ भी आपको छेड़ चार नहीं करने और optional permission बे भी आपको कुछ भी नहीं करना है इसके बाद आपको simply save के उपर क्लिक करके यहाँ पर free वाले के उपर क्लिक करना है free वाले के जैसी उपर क्लिक करते हो यहाँ पर वीडियो आ जाएगा और वीडियो देखती है हमारी सेटिंग वो successfully save हो चाहेगी तो दोस्तो इससे save करने के लिए यही कुछ आपको रास्ता अपनाना पड़ेगा वरना यह एप paid है अगर आपको paid version भी लेना होगा तो इससे आप simply ले सकते हो settings हो successfully आ चुका है दोस्तो इसके बाद आपको simply back आ जाना है app settings के अंदर चले जाना है और यहाँ पर आपको when to turn on edge LED notification इसके ओपर क्लिक करना है और आपको यह कब चाहिए notification आती है यह किसी app की तोप चाहिए या फिर charging के वक्त चाहिए music सुनते हो वक्त calling के वक्त तो यहाँ पर कई सारे डेर सारे option आपको देखनी के लिए मिल जादी है इसके बाद आपको notification के ओप पर क्लिक करना है आपको display on चाहिए या फिर off कप चाहिए LED notification आपका display on रगा तब या फिर off रगा तब तो यहाँ पर always करेंगे और always on, off जैसा भी होगा इसके बाद आपको कुछ भी छेड़ खाने नहीं करने इस settings के अंदर अप charging को अगर आपको charging के वक्त भी चाहिए तो यहाँ पर उसी प्रकार की settings कर लेने है always off और on इसके बाद नीचे चले जाना है और यहाँ पर आपको edges brightness वगेरा इस बदर कुछ भी करने की जरूरत नहीं है इसके बाद आपको simply save के उपर क्लिक करना है इसके बाद यहाँ पर आपको free के वाले के उपर क्लिक करना है और इसे save कर लेना है settings successfully यहाँ पर आ चुका है दोस्तों जैसी की आप दर आप देख सकते हो तो दोस्तों जो अमारी third setting है वो जो काफी main setting है lightning setting इसको आपको ध्यान से देखना पड़ेगा तभी कुछ LED notification आपके smartphone के अंदर enable कर सकते हो इसके बाद lightning settings के उपर क्लिक करना है और यहाँ पर device screen corner के उपर क्लिक करना है अगर आपको corner में भी चाहिए LED notification तो यहाँ से आप settings कर सकते हो तो यहाँ पर corner में हमें नहीं चाहि जो भी है वो यहाँ पर आपको select कर लेनी इसके बाद यहाँ से दैन से देखिए दोस्तों यहाँ पर setting करना है आपको notch width के यहाँ पर आपको first setting है वो यहाँ पर 80 कर देनी उसके बाद जो हमारी notch height है उसको यहाँ पर 83 के असपास यहाँ पर आपको कर देना है 82, 83 के असपास तो यहाँ पर 82 कर देते हैं और इसके बाद जो अमरी 3rd setting है उसको 82 कर देना है और जो 4th setting है उसको आपको 22 कर देना है इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे चले जाना है अगर आपको थिकनेस बढ़ाने होगी HLED notification की तो यहाँ पर देख सकते हो जो enable हो चुका है उसको अगर थिकनेस बढ़ाने होगी तो यहाँ से आप simply थिकनेस बढ़ा सकते हो इसके बाद यहाँ पर lightning placement के उपर क्लिक करना है अगर आपका यहाँ पर around notch only के उपर छोड़ के यहाँ पर जो भी setting होगी जिसके उपर भी क्लिक होगा उसके उपर से हटा के यहाँ पर आपको around notch only के पर क्लिक है उसके आपको follow के उपर क्लिक कर देना है follow के उपर जैसी क्लिक करते हो रही यह rotate होने लग जाएगी जैसी कि यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारी ADD notification हो रही है इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे चले जाना है lightning mode में तो यहाँ पर यह पूछ रहा है कि आप आपको continuously चाहिए यह 50% से अगर आपकी battery less charge होगी तो यह बंद हो जाएगा automatically तो दोस्तों यहाँ पर continuously भी रख सकते हो यहाँ पर 50% सकाई भी रख सकते हो तो दोस्तों यहाँ पर age color amount के उपर क्लिक करना है अगर यहाँ पर आपको rainbow के उपर क्लिक करना है तो यहाँ पर rainbow के देखने के लिए मिल जाते हैं जैसे spectrum का भी option देखने के लिए मिल जाता है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो काफी बड़ी अलगता है इसके बाद अगर आपको एक ही color में यहाँ पर LED notification रखना है तो वन कलर के उपर क्लिक करना है और यहाँ से आप simply रख सकते हो जो आपक colors में वो यहाँ पर enable हो चुका है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो इसके बाद अगर आपको तीन color में रखना होगा तो यहाँ त्री colors के उपर क्लिक करना है और जो हमारा त्री colors में वो यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हो आप काफी अच्छी तरके से यहाँ यहाँ प पूछ दिखता है दोस्तों और अगर इसको ग्लो करते हैं आप तो यह जो अमारे अराउंड नौच हैं वह यहाँ पर ग्लो हो जाती है अगर आप इसे डैश करते हो तो यहाँ पर उप्षिन आपको देखने के लिए मिल जाता है इसके बाद में अगर आपको सिंप्ली ग्लो के उप़ क्लिक करना है अगर आपको इसकी Speed बड़ानी होगी जो rotation की Speed है वो यहांपर कम-ज्यादा करनी होगी तो यहां से आप Simply कम-ज्यादा भी कर सकते हो पर यहांपर आपको 3 के उप़र यहांपर minimum रख देना है और यहाँ पर इसे save कर लेना है save करने के बाद यहाँ पर आपको वीडियो देखने के लिए मिल जाएगा और जो हमारी setting हो successfully save हो चुकी ज़िए कि आप यहाँ पर देख सकते setting से successfully आ चुका है तो दोस्तो इसके बाद आपको simply नीचे आ जाना है और preview के लिए पर click करना है तो दोस्तो यहाँ पर आप preview देख सकते हो और यहाँ पर देख सकते हो काफी बेतर इन लग रहा है दोस्तो अगर आपको यह process करने होगे और यह app install करने होगी तो आपको description में op the digital king के सामने यहाँ पर आपको एक link मिल जाएंगी उस link के द्वारा आप इस install कर सकते हो और आपके process कर सकते हो आपके mobile के अंदर और इस LED notification को enable कर सकते हो तो दोस्तो मिलते अगर लिए में तब तक के लिए बाई